हेलो राते राते वेलकम बेक टू माई यूट्यूब चैनल कैसे हो आप सब अच्छे है ना आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे मैं भी ठीक हो और आज 17 अक्टूबर है मंडे का दिन और अभी मैं यहाँ पर सुबह की पूझा कर रही हूं और फ्रेंट्स आज ना एक म पास्ट तो सबसे पहले आप सब ही को मेरी तरब से अहुई अस्टमी की धेर साधी शुपकामना है और आज का यह अहुए अस्टमी का वरतना से वैसे होता है जैसे करवा चौध का वरत होता है तो अभी मैं पूझा कर लूँ फिर उसके बाद किचिन में खानी पीने की ति के लिए अहुए अति मेरी पूझा में पूझा में जो है अठावरी बना थो फूझा रखाद्ह जाता और न्यूंगर आज के इस वरत में ना तारों को अर्ग दिया जाता है जैसे कर वहारा में ब्रत में स्पीनी निकले जल्दी निकल आतें लिए की गए जली बंदी नो क्योंति सब्ची अधिक फिर को पोड़ी के साथ बहुत पसंद और इस करता है कि कड़ा के लिटायि कुल कि बना रहें कोई भी सब्ची बनाओना बहुत तेस्टी बनती है और अभी मैं नीचे फर्ष पर पट्टे पर बैट करके आराम से आठा गूत रही हूं क्योंकि किचिन की सलाया बैना थोड़ी सी उंची है तो उस पर ना खड़े होकर के आठा गूतने में थोड़ी सी प्रॉबलम आती अच्छे से गूत नहीं पाती हूं तो नीचे फर्ष पट्टा लगा करके आराम से घूत रही हूं मैं अब और अब पूजा के लिए आठ पूड़ियां निकाल ले जिन्हें अठावरी कहते हैं बाकी की पूड़ियां पूजा करने के बात निकालूंगी क्योंकि अभी किसी को खाना खाना तो है नहीं और अभी निकाल करके यह आप पूजा के लिए त्यार हो गई हूं रैट साड़ी पहन करके और अपना ये जूलरी पहन लूँ कानों में यारिंग्स गले में सेट वगर यह मैं पहन लूँ क्योंकि ये पूजा भी मतलब अच्छे से त्यार होके शिंगार अच्छे से करके करनी होती है और आज बहुत बड़ी टेंशन हो गई है तो इसलिए आज में जाद अच्छी से तयार नहीं हुई हूँ जैसके करवाच उद पर त्यार हुई थी पस आया लगा के मेकप वगएरा करके बहुत जूड़ा लगा के बहुत अच्छी से तयार हुई थी लेकिन आज बिल्कुल भी त्या लगा ले रही हूं और पूजा की थाली में मैंने अठावरी सुजी का हलवा बिंदी चूडी सिंदूर महावर की सब कुछ रखा हुआ है और होई आठे की जो माला है वह भी रखी हुई है और अभी मैं यहां पते को सारी त्यारियां कर लिए मैंने चौक पूर करके चौक लगा रही हूँ होई आठे का और जो पहले के करवा चौत के कलेंडर लगे थे वो मैंने हटा करके पूजा की अलमारी में रख दिये हैं और अभी मैं पैरो में महावा लगा ले रही हूँ और ममी जी पापा जी मैंसे कोई भी घर पर नहीं है सभी हॉस्पिटल गए हुए हैं और क्यों गए हैं यह भी मैं आप लोग को बताऊंगी और फिलाल मैं पूजा कर लूँ अपनी अभी तांशु को भी रेडी करना है और अभी यहां पर मैंने गौर बनाए हैं मिट्टी से और उनको कपड़ा उड़ा दे रही हूँ तो जैसे मैंने करवा चौथ पर गौर बनाए थी ना सेम ऐसे ही मैं इस वरत में भी गौर बना करके पूजा करती हूँ और अभी पापा जी जो है लोट करके आ गए हैं अपना टेली की पूजा कर रहे हैं और यह हमारी भी अहुई माता की पूजा स्टार्ट हो गई है तो सबसे पहले मैंने गौर माता को और होई माता को सिंदूर लगाया है फिर बिंदी लगाई है चूड़ी पहनाई है उसक को मैंने दौन पर साथियां बनाया है और यह कलावा बांदे रही हूं तो एक लोटे का जल से ना तो तारों को अर्ग दिया जाएगा और दूसरे लोटे का जल है वह दिपावली तक ऐसे ही रखा रहेगा धकर के और दिपावली वाले दिन तांशु उस जल से स्नान करेग और अभी मैंने गौर को हुई माता को फूल चड़ा दिये और यह भोग लगा दे रही हूं जो अठावरिया सुजी का हलवा है और यह मेरी कोई माता की माला जिसमें राव माता का लॉकिट पढ़ा हुआ है और इस मोथी पढ़े हुए तो यह तीसला मती अन्य प 수가 यहीन पर इस साल दलवाया है और इस माला को कथा को नुद्धा सुनने से पहले पूझ करके फिर हैं अपने गले में पहन लिया है और अब मैं जो एक कहानी पढ़ ले रही हूं जो कथा पढ़ने के बाद तांश को तिला किया है उनको माला पहनाई है मैंने बड़े खुश है आज कि आज देखो मेरी पूजा हो रही है फिर जो एक लोटा है जलका उससे ना तांश के सिर्फे साथ बार मैं को अर्ग दिया जाएगा और उसके बाद शोकल को संदूर और दूसरे हाथ चाहिए हुआ है कर दो और चाहिए है चोदोगा क्यां तो टेंशन का माहौल तो इसलिए फिर लेट रखो गई है और अभी तारों दे दिया है और फ्रेंट्स मेरी सब्सक्राइबर है प्रीति आग्राहरी जो की गुरखपूर से उनके बेटे शिवांश का वर्दे था कल 18 अक्टूबर को लेकिन कल मेरा ब्लॉग नहीं आया था तो आज के इस ब्लॉग में प्रीती जी आपके बेटे शिवांश वो मेरी तरफ से जनम दिन की धेर सारी शुपकामना है और मैंने भी पुजा पाट करके और तारों को अर्ग दे करके कपड़े चेंच किये हैं और खाना खाने जा रही हूं और आज़ी पुजा पाटना सब ऐसी हुई है फोजलबाजी में हुई है क्योंकि घर में इतना टेंशन का माहौल है बात ही कुछ ऐसी हो गई है मैं जब प बिजली के खंबी पे चड़े हुए थे उस टाइम पे जब लाइट सही करें तो शट्डाउन था लाइट नहीं थी तो लेकिन अचाना सपनी किस ने जो है सट्डाउन जोड़ दिया लाइट लगा थी तो उनको हलका सा बिजली का जैसी जट्का लगा है उनका मत्तब हलका अच्छा है कि बिजली का जट्का जादा नहीं रगा है और जट्के से ना वह नीचे गे रहे हैं सीधे खंबे से नीचे रोड़ पर गिरे हैं तो उनके यहां सिल में पीछे बहुत ज़्यादा चोट आई बहुत ज़्यादा ब्लीदिंग होई लिए उनके कान से भी खून को आ गया है बोल भी रहे हैं लेकिन फिर भी अभी भी कंडिशन उनकी थोड़ी सी सीरियस है क्योंकि इंटरनल ब्लीडिंग उनकी बंद नहीं हो रही है कान में अभी भी उनके ब्लेट निकल रहा है तो लगा दी गई है और उस वतना जब यह खबर सुनी तो मेरे खुद हैं सब्सक्राइब होस्पिटल भागे हैं और बस अभी थोड़ी देर पहले होस्पिटल से आए हैं जब भुला विया हो मेरे देवर होश में आ गये तब होस्पिटल से लौट करके आए हैं और अभी रात में वहां पर मौसीची रुकी हुई है और उनका एक बेटा भी र करके आए हैं प्लीज